UTTAR PRADESH की 10 विधानसभा सीटों पर उपचुनाव होना है और इसको लेकर एक बड़ी खबर सामने आ रही है। हालांकि तारीखें अभी घोषित नहीं हुई है, लेकिन Samajwadi Party ने छह प्रत्याशियों के नामों का ऐलान कर दिया है। UTTAR PRADESH सरकार में मंत्री धर्मवीर प्रजापति हमारे साथ मौजूद हैं। Samajwadi Party तो सर बहुत तैयारी में दिख रही है, छह प्रत्याशियों के नाम की घोषणा भी कर दी, किस तरीके से देखते हैं इसको?
देखिए, हो सकता है एक दूसरे में दबाव की राजनीति कर रहे हों, खेल रहे हों, क्योंकि इस बार चुनाव में भी, लोकसभा के चुनाव में भी Samajwadi Party ने कई कई बार प्रत्याशी बदले, तो ये ज़रूरी नहीं है कि ये छह प्रत्याशी रहेंगे कि नहीं रहेंगे। हो सकता है कि उनमें बातचीत हो जाए दोनों में, दोनों दलों में, तो कुछ प्रत्याशी में चेंजिंग भी हो। ये अभी पक्का कहा नहीं जा सकता कि यही रहेंगे।
अच्छा, करहल से सर तेज प्रताप यादव को इन्होंने उतारा है, पिछली बार उनको चेंज कर दिया था। कानपुर सीसामऊ की सीट की बात करें, इरफान सोलंकी की सर पत्नी नसीम सोलंकी, इरफान सोलंकी आपको पता है कि एक मामले में जेल में है। तो इन प्रत्याशियों के जो नाम सामने आए हैं, लगता है आपको टक्कर दे पाएंगे?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी संगठन और सरकार दोनों मिलकर के पूरी मजबूती के साथ हम लोग चुनाव में जा रहे हैं। संगठन हमारा बहुत मजबूत है, सदस्यता का अभियान हमारा चल रहा है, पूरी मजबूती के साथ संगठन और सरकार मिलकर के सभी हम इसमें लगे हैं। हमारा जो पर्व चल रहा है सदस्यता का, तो हमारा तो प्रयास ये है कि हम लोग हरियाणा में हमारा रिजल्ट बहुत अच्छा रहा है, उसका भी हम लोगों को लाभ मिलेगा और उत्साह में कार्यकर्ताओं में उत्साह आता है, जनता में एक सकारात्मक मैसेज जाता है। तो हमारा तो प्रयास रहेगा कि दसों विधानसभा पे हम लोग पूरी तैयारी के साथ जा रहे हैं और दसों विधानसभा हम लोग जीतेंगे, ये प्रयास हम लोगों का रहेगा।
अभी सर मैं सपा के प्रवक्ता को सुन रहा था, कह रहे थे कि भाजपा को जो है वो प्रत्याशी नहीं मिल रहे हैं Samajwadi Party के पीडीए के आगे, इसलिए अभी तक नामों की घोषणा नहीं हो पाई है। आपकी तरफ से कोई नामों का ऐलान नहीं हुआ है, तैयारियां पूरी हैं?
पूरी तैयारी है और हमारे यहाँ प्रत्याशियों की कोई कमी नहीं है। हम लोग इतने प्रत्याशी हमारे यहाँ हैं कि एक एक सीट पे कई कई प्रत्याशी हैं और सात सात आठ आठ प्रत्याशी हमारे ज़िले ने भेजे हैं और हमारे प्रदेश ने तीन तीन नाम, तीन तीन नाम हमारा प्रदेश तय करता है, केंद्रीय नेतृत्व को भेजता है, वहाँ से फिर फाइनल होता है जो भी है। लेकिन प्रत्याशियों की हमारे यहाँ कोई कमी नहीं है आज भी। आ,
क्या लगता है सर कब तक सूची जारी हो जाएगी? इंतजार में तो सब लोग हैं सर, अब तो और दबाव बढ़ गया क्योंकि सपा ने जारी कर दी है।
हाँ, कोई बात नहीं, शीर्ष नेतृत्व तो हमारा बहुत विवेक पूर्ण निर्णय लेते हैं और वो जल्दी ही इसमें निर्णय करेंगे। जैसे ही अब हरियाणा के चुनाव में सब लोग व्यस्त थे, अब फ्री हुए हैं तो उपचुनाव भी देखेंगे।
सर एक आखिरी सवाल सर, लगातार ये चर्चा चल रही थी कि Congress जो है इस चुनाव में 50-50 टिकट चाहती है आ, कि मतलब पांच उनको मिले पांच उनको मिले, पर आज तो छह सीटों पर Samajwadi Party ने घोषित कर दिया। मंझवा में कहा जा रहा था अजय राय को लड़ाया जा सकता है, फूलपुर की सीट Congress को दी जा सकती है, पर दोनों ही सीट से जो है वो घोषित कर दी है। क्या लगता है Congress को कुछ Samajwadi Party देगी कि नहीं देगी? क्योंकि हरियाणा में तो आप लोगों ने बुरा हाल कर दिया Congress का, उसके चलते खामियाजा यूपी में उठाना पड़ेगा।
देखिए, दोनों का उनका अपने दल का निर्णय है, लेकिन आ, क्या है, हो सकता है, मैंने पहले भी कहा है, हो सकता है एक दूसरे एक दूसरे पर दबाव की राजनीति अपने कर रहे हों, लेकिन हमारी पूरी तैयारी है कि हम लोग दसों विधानसभाओं पे पूरी तैयारी के साथ जा रहे हैं और कोशिश रहेगी कि हम दसों विधानसभाओं को जीतें।
बहुत शुक्रिया बात करने के लिए। UTTAR PRADESH सरकार में मंत्री धर्मवीर प्रजापति हमारे साथ मौजूद थे। लखनऊ से वीडियो जर्नलिस्ट सनोज के साथ संदीप खेर, Bharat Samachar.